Hello everyone, welcome back to your channel Treasure of Knowledge. Students, आज की वीडियो में आपको एक्सप्लेन कराने वाला हूँ English grammar, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड है। इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो को बीच में बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप देख लीजिए यहाँ पर ये सेक्शन सी है, जो कि पूरा का पूरा आपका ग्रामर का पोर्शन है। इस टाइप से ही ग्रामर आपके बोर्ड एग्जाम में पूछी जाएगी। तो आज हम सोल्व करते हैं सबसे पहले फिलअप्स, इसके बाद मैं आपको Do as directed भी डिटेल में एक्सप्लेन कराऊंगा। तो देखिए हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, Parshu is blank space M A in English. Options आपके सामने ए एन द। अब यहाँ पर देखिए करेक्ट आंसर क्या होगा, आप भी करेक्ट आंसर गेस कर सकते हैं और मुझे कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके बता सकते हैं। फिलहाल मैं आपको बता देता हूँ इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा एन। जी हाँ, बी वाला करेक्ट आंसर है, Parshu is an M A in English. अब ज़रा जान लीजिए कि यहाँ पर एम ए के पहले एन क्यों आएगा। यहाँ पर देखिए एम ए जो लिखा हुआ है, तो अगर आप इसको यूँ लिखकर देखेंगे हिंदी में तो आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि एम ए का जो साउंड है वो आपको एक वाउल साउंड दे रहा है, ए वाला साउंड दे रहा है। किसका दे रहा है? ए वाला साउंड दे रहा है। एम एक्चुअल में एक कंसोनेंट है, लेकिन यहाँ पर जो साउंड आ रहा है वो साउंड वाउल का आ रहा है। तो याद रखिएगा जब भी किसी भी वर्ड का आप वर्ड के before article a an the लगा रहे हो तो ए और एन में आपको कन्फ्यूज़न हो तो आप उन वर्ड को लिख कर देख लीजिएगा, तो आपको साउंड आ, ई, ए या ओ जो कि वाउल साउंड होता है, ये अगर साउंड आ जाता है तो उस वर्ड के पहले आप लगा दीजिएगा एन। साउंड आपको लेटर का देखना है, पूरे वर्ड का नहीं देखना है। उस वर्ड के फर्स्ट लेटर का जो साउंड है आ, ई, ए, ओ अगर आ जाता है तो आप उस वर्ड के बिफोर आर्टिकल एन लगाकर आ जाइएगा। अगर कंसोनेंट साउंड आए, का से लेकर ज्ञानी बाबा तक अगर कुछ भी साउंड आए तो वहाँ पर आप लगा दीजिएगा ए। ठीक है ना, कॉन्सेप्ट समझ में आया, क्लियर हुआ ना? चलिए, तो इसलिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा बी वाला। अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो देखिए स्टूडेंट, हमारा सेकंड नंबर का क्वेश्चन है, no sooner did the boy see the cobra blank space he ran away. Options आपके सामने है, एक दे रहे हैं यहाँ पर एज सुन, दूसरे में दे रहे हैं देन, सी वाला है एज और डी वाला है कैन। तो बच्चों इसका राइट, राइट आंसर होगा देन। अब क्यों होगा देखिए, no sooner did the boy see the cobra then he ran away. No sooner sentence में यहाँ पर आया हुआ है, इसलिए इसका जो पेयर बनता है वो देन से बनता है। अगर सेंटेंस में नो सुनर आता है तो उसी सेंटेंस में देन का यूज़ भी किया जाता है। देयरफॉर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा देन। तो याद रखिएगा नो सुनर के साथ देन का यूज़ किया जाता है। अब जानते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्ड।
दोस्तों मुझे पता है आप सब परेशान हो, सीबीएसई ने पैटर्न बदल दिया है हमारा, बट टेंशन मत लीजिए। मजे की बात यह है कि पूरा पैटर्न ऑब्जेक्टिव हो गया, इसलिए हमें करनी है सिर्फ और सिर्फ मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस। तो ये एक ऐप है फिलो, चलो पहले डाउनलोड करो। अब आपको इस प्रैक्टिस सेक्शन में जाना है और सारे सब्जेक्ट्स के क्लास ट्वेल्थ और क्लास टेंथ दोनों ही के स्टूडेंट्स के लिए ये एक बनी हुई है, पूरे एग्जाम एनवायरनमेंट की फीलिंग के साथ। इस मॉक पेपर में टाइमर भी लगा हुआ है, तो आपको टेस्ट के एंड पर पता चल जाएगा कि कौन सा सवाल आपने सही किया और कौन सा गलत। हर टेस्ट की अपनी रिपोर्ट जनरेट होती है। दूसरी और ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, जिस भी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम हुई उसे इमीडिएटली आप इस ऐप पर एक्सपर्ट ट्यूटर से पूछ सकते हो और 60 सेकंड्स के अंदर एक ट्यूटर आपके साथ लाइव कनेक्ट हो जाएगा और आप अपना कंसेप्ट क्लियर कर लो। अभी इंस्टॉल करो और इस बार बोर्ड में आप 100% स्कोर टारगेट करोगे।
He lost blank space the money he had. Option आपके सामने ऑल, फ्यू, एवरी, ईच। तो देखिए यहाँ पर फ्यू तो बिल्कुल भी नहीं आएगा क्योंकि फ्यू, फ्यू का यूज़ करते हैं प्लूरल काउंटेबल नाउन के बिफोर। किसके बिफोर? प्लूरल काउंटेबल नाउन के बिफोर, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे he lost the money he had, तो यहाँ पर देखिए जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑल। ईच और एवरी भी नहीं आएगा, यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा all. He lost all the money he had, मतलब कि उसने अपना सारा पैसा लॉस्ट कर दिया, खो दिया जो उसके पास था। He had मतलब यहाँ पे यूज़ करेंगे ऑल, ईच नहीं आएगा, एवरी नहीं आएगा, ठीक है। तो राइट आंसर होगा ए। अब देखते हैं फोर्थ नंबर के क्वेश्चन। तो मैं थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेता हूँ, हम आ जाते हैं यहाँ पर इसको ड्रैग करते हुए ये, ठीक है। अब देखते हैं फोर्थ नंबर के, I have blank space spare book. Option आपके सामने यहाँ पर देखिए ऑल, टू, नो और इसके बाद यहाँ पर मेनी, ठीक है। तो ऑल, टू, नो, मेनी, ये ऑप्शन आपके सामने है। तो यहाँ पर देखिए ये जो वर्ड है बुक, ठीक है, तो बुक जो है ये सिंगुलर है और सिंगुलर है तो यहाँ पर टू नहीं आएगा, मेनी भी नहीं आएगा, ऑल भी नहीं आएगा, तो नो राइट आंसर होगा। I have no spare book, क्योंकि देखिए बुक अगर प्लूरल होता तो ऑल, टू, मेनी कुछ भी आंसर हो सकता था, लेकिन बुक जो है सिंगुलर वर्ड है तो नो का यूज़ यहाँ पर हो जाएगा। I have no spare book, ठीक है। ये जो स्पेयर बुक है, स्पेयर का मतलब होता है अतिरिक्त, ठीक है, मेरे पास कोई अतिरिक्त पुस्तक नहीं है, इसलिए जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सी वाला, नो, ठीक है। अब बात करते हैं फिफ्थ नंबर की question. You blank space not feel sorry for this petty mistake, are, need, have, do. तो बच्चों इसका राइट आंसर होगा आपका बी वाला, need. You need not feel sorry for this petty mistake, मतलब कि आपको इस छोटी मिस्टेक के लिए सॉरी महसूस करने की ज़रूरत नहीं है, आवश्यकता नहीं है। तो ज़रूरत नहीं है मतलब नीड, ठीक है। तो राइट आंसर होगा आपका need. You need not feel sorry for this petty mistake, ठीक है। इस तरह से हमने फिलअप्स को समझ लिया। तो मैंने आपको पूरे के पूरे फाइव फिलअप्स बता दिए। अब समझते हैं हम do as directed. तो हम आ जाते हैं डायरेक्टली do as directed पर। तो ये हमारे do as directed. तो देखिए इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वी डिड इट. करना क्या है, चेंज इनटू नेगेटिव। आपको इसको नेगेटिव में चेंज करना है। तो नेगेटिव में चेंज करने के लिए सबसे पहले देखिए ये जो सेंटेंस है ये पास्ट इंडेफिनिट का है। कौन सा टेंस का है? पास्ट इंडेफिनिट, क्योंकि ये जो did use हो रहा है ये हमारा पास्ट में यूज होता है। डू की पास्ट फॉर्म है, कौन सी फॉर्म है? डू की पास्ट फॉर्म है डिड, ठीक है। तो अब आप इसको नेगेटिव बनाएंगे तो कैसे बनेगा देख लीजिए। स्टार्टिंग में हम सब्जेक्ट लिखेंगे वी, इसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे did, then हम यूज़ करेंगे नॉट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में यूज़ करेंगे डू, और फिर हम लिख देंगे it. We did not do it. तो ये जो डिड हमने यूज़ किया ये हमने हेल्पिंग वर्ब यूज़ करी जो कि रूल्स के अकॉर्डिंग चलती है पास्ट इंडेफिनिट में। नेगेटिव बनाने के लिए हम हेल्पिंग वर्ब डिड का यूज़ करते हैं, और ये जो डू यूज़ किया ये वर्ब फर्स्ट है, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर होगा we did not do it, मतलब कि हमने ये किया और हमने ये नहीं किया, इसलिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे we did not do it. इस डू को ज़रूर लगाना, स्टूडेंट यही मिस्टेक करते हैं, इस डू को भूल जाते हैं। अब बात करते हैं हम सेकंड नंबर क्वेश्चन।
The servant gave you all the milk. करना क्या है, make a question with how much. How much का यूज़ करके हमें क्वेश्चन बना देना है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर देखिए जो गेव है ये गिव की पास्ट फॉर्म है, किसकी है, गिव की। तो गिव क्या होता है हमारा we one होता है और गेव क्या है we to है। मतलब सेंटेंस किस में है, पास्ट इंडेफिनेट में है। किस में है, पास्ट इंडेफिनेट में। इंटेरोगेटिव बनाना है how much का यूज़ करके, तो देखिए कैसे बनेगा। स्टार्टिंग में हम यूज़ करेंगे how much, ठीक है, how much use कर लिया आपने। इसके बाद क्या था, मिल्क, तो यहाँ पर आप लिख दीजिए मिल्क, how much milk, ठीक है। ये क्वेश्चन वर्ड यूज़ कर लिया जिसके साथ ऑब्जेक्ट आता है, how much के साथ नाउन आता है, how many के साथ भी आता है, तो हमने यहाँ पर यूज़ कर लिया milk. How much milk interrogative है, इसलिए यहाँ पर इंटेरोगेटिव बनाना है तो हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे डिड, क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस था। How much milk did, अब सब्जेक्ट क्या है, the servant, the servant. इसके बाद आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म चाहिए, क्या आ जाएगा, गिव और यू, ठीक है, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क जरूर लगा दीजिएगा, ऑल हट जाएगा, ठीक है, ऑल आपका हट जाएगा। How much milk did the servant give you, कितना मिल्क सर्वेंट ने आपको दिया, ठीक है। आंसर आपके सामने था, the servant give you all the milk, servant ने आपको सारा का सारा मिल्क दे दिया और आपसे क्वेश्चन बनवाने के लिए कह रहे थे, हमने क्वेश्चन बना दिया। इस तरह से ये हमारा क्वेश्चन बन जाएगा, how much milk did the servant give you, ठीक है। अब बात करते हैं हम थर्ड नंबर की question, Rashmi cried for water. करना क्या है, change into present continuous. Present continuous में चेंज करना है, तो प्रेजेंट कंटिन्यूस में चेंज करने के लिए ये जो रश्मि है, तो रश्मि के बाद आप यहाँ पर यूज़ कर लीजिएगा हेल्पिंग वर्ब is, और क्राई में आप लगा दीजिएगा I N G crying, और फिर लिख दीजिएगा फॉर, और यहाँ पर लिख दीजिएगा वाटर, ठीक है। Rashmi is crying for water, मतलब रश्मि के बाद आपको इज़ का यूज़ कर लेना है। और Rashmi is crying for water मतलब कि पास्ट इंडेफिनेट में था, Rashmi cried for water, present continuous में चेंज करना है तो प्रेजेंट कंटिन्यूस में रश्मि सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए यहाँ पर हम हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे इज़, और किसी भी कंटिन्यूस में हम वर्ब में I N G का यूज़ करते हैं। तो Rashmi is crying for water मतलब कि रश्मि वाटर के लिए रो रही है, ठीक है। अब आ जाते हैं हम फोर्थ नंबर के क्वेश्चन। देखिए हमारा फोर्थ नंबर के क्वेश्चन है, we are collecting books, we are collecting books. करना क्या है, चेंज द वॉइस. तो यहाँ पर पहले ऑब्जेक्ट देखिए बुक्स, तो बुक्स को हम यहाँ पर स्टार्टिंग में लाएंगे तो बी कैपिटल बन जाएगा बुक्स, कंटिन्यूज का है तो आर, अब इसके बाद लग जाता है बीइंग, कंटिन्यूज का होता है तो हम लगा देते हैं बीइंग, बुक्स आर बीइंग, और सारे पैसे में वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आप लिख दीजिए कलेक्टेड बाय अस, ठीक है, books are being collected by us, ये हमारा पैसिव बन जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो कि है फिफ्थ नंबर का, the beggar won't go away you will give him some money. करना क्या है, कंबाइन सेंटेंस अंटिल का यूज़ करना है, तो अंटिल बीच में लग जाएगा, फुल स्टॉप हट जाएगा, मतलब फुल स्टॉप को हटा दीजिए, फुल स्टॉप को हटाकर बीच में लगा दीजिए अंटिल, ठीक है। तो मतलब क्या निकलेगा, the beggar won't go away, won't जो लिखा हुआ है ना, वोंट मतलब यहाँ पर लिखा हुआ है will not हो ना, ठीक है, will not को शॉर्ट में इसका कंट्रैक्शन होता है वोंट।
The beggar won't go away मतलब कि भिखारी दूर नहीं जाएगा जब तक, तब तक आप उसको पैसा नहीं दे देते हैं। You will give him some money मतलब आप उसको कुछ पैसा नहीं देते हैं। तो यहाँ पर बीच में लगा देना आपको अंटिल, मतलब फुल स्टॉप को हटाकर आपको अंटिल लगा देना है, ठीक है, ये अंटिल बीच में आ जाएगा। अब देखते हैं सिक्स नंबर का, इसको रीअरेंज करना है फॉलोइंग सेंटेंस। तो इसको रीअरेंज करने के लिए सबसे पहले आप सब्जेक्ट लिख लीजिएगा आई, इसके साथ आप लगा दीजिएगा हेड, इसके बाद आप लिख दीजिएगा a lot of, a lot of, फिर क्या है I had a lot of, फिर क्या था भाई टाइम है, तो यहाँ पर आप इसका जमेगा time, I had a lot of time, फिर आप लिख दीजिएगा ड्यूरिंग, ड्यूरिंग, अब बचेगा आपका एग्ज़ाम, तो यहाँ पर लिख दीजिए exam. I had a lot of time during exam, परीक्षा के दौरान मेरे पास पर्याप्त समय था, मेरे पास बहुत समय था, ठीक है, ये एक मीनिंगफुल सेंटेंस बन गया। तो इस तरह से मैंने आपको ये ग्रामर एक्सप्लेन करा दी है, ये मैंने आपको इसके फ्लैश भी एक्सप्लेन कराए और Do as directed भी एक्सप्लेन कराए। आई होप आपके बहुत कुछ कंसेप्ट क्लियर हुए होंगे, आपको बहुत कुछ सीखने को यहाँ पे मिला होगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और यदि यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ग्रामर से रिलेटेड और भी वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। पूरी की पूरी ग्रामर की एक सीरीज यहाँ पर अब स्टार्ट की जा रही है। मैं आपके लिए ग्रामर की अच्छी से अच्छी वीडियोस लाता रहूँगा जो आपके मेन एग्जाम में बहुत कुछ हेल्प करेंगी, क्योंकि आपकी जो मेन एग्जाम होने वाला है उसमें ग्रामर का जो लेवल रहेगा उससे रिलेटेड ही ग्रामर के क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व कराता रहूँगा, आपकी प्रैक्टिस होती रहेगी। तो हमारी वीडियोज़ को देखते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए। Thanks for watching.